मेकले एजुकिष्यन यहां तक पतित कर दिया कि नारी के दिमाग में लड़की के दिमाग में यह डाल दिया गया कि पती कमा के लाएगा तू खाएगा क्यों तुम दुसरे के अपर क्यों डिपेंडेंड हो तुम क्यों दुसरे का सहारा नहीं बनोगे नहीं सारा मोते आश्रम देखे दियों तुम बसी भी जाइ भी खाइ भी क्यूँ तुम क्यों नहीं खुल सकते हो तुमारे अंदर हो capacity क्यों नहीं है कहा कमी है मैं इतला सारा क्यूं कहारा हो जानते हो भाई आप लोग सब के अंदर मुझे हो capacity दिख रहा है कि आप कर सकते हो, आप छोटा चीज नहीं हो, आप मान हो, ग्रेट हो, बेस्ट हो, ये मैकोले एजुकिसन के कारण आप समझ नहीं पा रहे हो, अपने को पहचान नहीं पा रहे हो, अगर आप बेस्ट नहीं होते तो मेरे लाइफ में ये केंप इतना बेस्ट हुआ है, बाकि स सारा केमप बेंस नहीं हुआ हर यह पुछ रो हर केमप में कुछ ना कुछ disturbance? यहां तो मुझे एक भी कंप्लेंस आमने नहीं आया है। वो एक थोड़ा आया सके साथ कुछ नहीं हुआ लेकिन वो कोई मतलब का नहीं था। बे मतलब का था वो उस दिन जो थोड़ा सा मैं बाद में रेकोडिंशना तो वो कोई मतलब का नहीं था वो तो अधिकारीक अभिमान था वो कोई टेंशन में किंद काउंट नहीं हो वो एक अधिकारीक अभिमान है दोस्ताना है उसमें इंपोर्टन नहीं है लेकिन ये मेरे लाइब का यही एक इचेंड ब्री डाटा मेरे पास रहता है। मैं रखता हूं मेरा यादत है। तो गुट है। यानि मैं इस खित्र पे आज आप लोग का वीडियो зем嘅 सबहत आच्छे है। बला हां यही मेरा किस्मत हुआं। और यहां से मैं सोच रहा हूं, येस, अब मेरा भागय खुलने बादा है, क्योंकि अब तक बहुत सरे गंदा कचडा लोग आए, लिखिन में, I am not worried about them, कर्मयोग का प्रिंस्पल ही यही है, विपरित राजयोग जो तुमारा जो विपरित राजयोग हो है, दुख पाओगे, डंडा खाओगे, कष्ट में आओगे, प्रब्ले में पढ़ओगे, तब भागय खुलेगा, तब विपरित राजयोग जगएगा, धुन्स प्रले बरबाद होगा, विपरित राजयोग जगएगा, लाइप में जब तक समस्या नहीं आया नहीं खुलेगा एक कर्म काटो वो काम कोई काम का नहीं अभी दखो यह सिविर हुआ मैं दो जारों के तेल जला के गया आया तो संबड़ी से आरे यार बेकार नहीं हाँ सही बात है आपका दुस्टी एक्दम ठीक बेकार लेकिन मेरा दुस्टी अलग है मैं कहा कि यह जो बेकार काम है न इसे कर लूँगा तो आगे आके साकार काम मिल जायागा यही प्रिंस्पल अब कर्म ही होगा and you never believe रात को यह बोल के मैं सोया सुबह सुबह फोन आता है सर स्किल डेवलेमेंट का नो करोड का प्रोजेट बैक करके बैठा है और जगा नहीं मिल रहा है और NGO नहीं मिल रहा है जो NGO था पेपर खिछ लिया आपका NGO का पेपर दोगे क्या बला लेलो लेलो कोई बात नहीं बट मुरे को मैं एक ही जगा में जगूँगा पेपर अपड़ेट होना ची तुम कितना खाना है खालो बदनामी मेरे पास नहीं आना ची उसको जगूँगा मुझे एक उर्पया नहीं ची बला क्या सार एक उर्पया भी नहीं लोगे बला हाँ फ्री है कोई सेयर होल्ट नहीं कोई सेयर नहीं लेकिन पेपर ओके अकाउंटेंट्स ठीक होना ची तुम खालो ना उसमें तुम दस लाग खालो लेकिन लिख के दो I am not worried about that बड़ा खूँज हो गया है दूँ अभी आई भी बेटो यभी सार अभी नहीं सीविर खतम होने दूँ दिस इस विपरितरा जीओ एक केंप किया जिसको की सब बोले बेकार मैं बोला ये मेरा बेकार करम कट गया अब आगे पेमेंट आएगा देखो ये केंप नहीं किया होता तो आता क्या इसी को बोलते हैं माया छदमामरन तुमारा भाग्य छदमरूप में बैठा है तुम असके नहीं खोलोगे तो नहीं मिलेगा तुम बोलोगे मेरा बाप ऐसा कंडिशन वो बोलेगा मेरा सोर्सप इंकम ऐसा है वो लड़की बोलेगी मैं सिलाई दुकान में घड़ घड़ कर रहे हूँ मेरा भाग्य ठीक क्योंकि तुम एक कर्म करके नहीं काटे हो तो दुसरा कर्म नहीं आ पा रहा है समझो क्या बोल रहा हूँ एक ट्रेन बीच में रुका हुआ है कहां पट्री में तो पिछे बाला सुपर फास्ट नहीं क्रॉस कर रहा है वो बैचे रहा हूँ ट्राफिक में फसा हो रहा है इसे क्रॉस कराओ नहीं आएगा खुलेगा आदम भाड़ करके खुलेगा तुमारा बाग्यो तुम तो इसी में लटका के रख्यो तुम्हें अगर दिख रहा है कि सर तुम्हें अगर दिख रहा है तुम्हें भी बोल रही थी ना मूँ कॉन कोरी भी बुजी पर हो नहीं बोल दिख नहीं जोर से बोल काल बोल रही थी ना मूँ बुजी पर हो नहीं बोल रही थी ना बने execution execution वही तो कह रहा हूँ हाँ हुआ वही तो कह रहा हूँ समझ नहीं अद्वढ़ में हूँ डिस्टब में हूँ पहले से knowledge नहीं है पहले से knowledge कि कि सिथी के ऊपर नहीं रही है कि सिथी ऊपर ऺएब। पॉर प्रिंटी क्या किया रहा हूं समझे पहले मैं नहीं करो फिर अभी एमें पीशडी पढ़ लिया और फिर आगया मेरे पास से नो मैं इसलिए सब कुछ खुल के दे रहा हूं लो और काम चालू करो एक बात बता तु जिस एरिया में काम कर रही हो वहां पर सौ किसानों को जोड़ने के लि काम के नेधुन की कि वहां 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 आब दौनों को कैसे मिला हूं दुसे किसे कमां दो अधले लोगा फालेई लोक्ष्य क्लियर हो हूँ एक गार्में डॉस फजार आदमी रेते हैं यहां तो फेह टो गत ऑंद फज़ार आदमी यह साबुन भी खर देंगे NEखेश दिएज तो अनुका गशर नए प्याद Madras बहुँत on अब ये सोचना है कि उसका रेड राइस करका कैसे बेचेंगे वो कोडिनेट करो तुम मत करो तुम्हारे पास टाइम नहीं है तुम कला अंगरेज से पढ़के निकले हो अभी तुमको बोलेंगा कुआ खुद पाएगी क्या नहीं ना कोडिनेट कर दो ना और उसके लिए घर चोड़के गाउं को जाना पड़े क्या हो जाए आगा जाद से जादा तुम्हारे साथ यहाद लग तो फिर लो अगर तुम मैं यही कह रहा हूं ना एक हज़ार साबुन एक हज़ार साड़ी मिनिमूम कह रहा हूं सोरी 10,000 एक गाउं को एक बार बता गाउं बले एक ना में खरिदते हैं कौन गाउं बला है 200-300 में गुजराट से अगर तुम साड़ी ओर करते हो तो सो रुपया में दे सकते हो कि नहीं सेम साड़ी तुम्हारा बड़ा बज़ार में मिल जाए सेम साड़ी है वही तो ला कहीना डबल रेट में कपड़ा बिजनेस करते हैं ना नमक तुम अगर पूरी में जाते हो या असपास जहां नमक मारा जाता है नमक किलो क्या रेट है ओन साइट तिन रुपया किलो बज़ार में कितना मैं मिलता है 10-20 रुपय 15 रुपय ट्रांसपोर्ट जोड़ दो हर एक रुपया में एक किलो आरे चल समुद्रनमक का बात कर तुम दस हजार किलो दस हजार फेमिली को तो दे दोगे एक रुपया भी बेज दिया एक रुपया का भी बेनेफिट रखते हो तो गाउं बहले तुम से लेंगे की दुकान से लेंगे बता उनको गाउं में पंदर रुपया बीस रुपया मिलता है तुम दस रुपया में दो इस गाउं में, ये कोडिनेट कोन करेगा? अगर तुम ग्राम में गुरुकुल बात करते हो, ग्राम में स्वास्त गुरुकुल का बात करते हो, ग्राम में स्वाबलंबन गुरुकुल का बात करते हो, तो स्वाबलंबन, स्वादसी, उत्पाद, कोन मेरा बाप बनाएगा वहां से 10 रुपिया का एक रुपिया, यहां बिकरी का 10,000 का एक रुपिया, 20,000 रुपिया तो बिना कुछ किये पाते हो, तो वो कोडिनेशन कौन करेगा, अगहां का गरामेड आध्मी जो वइतलू प्रोडी करता है, जो लाऑँ वइतलू प्रोड़ु करता है, चावल प्रोड़ प्रोड़ु करता उसके हात में बड़ा मोबैल नहीं है, यहां is, he don't know how to handle. You you know how to handle you know how to coordinate you know कि उन कुर्शकों का कैसे डिरेक्टरी बना दें करना नहीं चाहते हैं अपने आप हो जायागा कोई कर देगा कोन करेगा नहीं करना चाहते हैं बुद्धी नहीं नहीं है तो बनाओ तो फास्ट प्रड़क्ट फास्ट फाइप ग्राम्य गुरुकुल बच्चे तुम जाके बालसास्कार सिविर करोगे बालसास्कार सिविल तर एकिस दिन का चोटे-चोटे बच्चे हो को लेगे बालसास्कार सिविर करोगे उसमें क्या सिखना है यही जो सिखा है यही तो सिखा होगे I am the guest lecture मैं coordinator गया भरिया जाएगा कोई कमी है उसमें जरणा में करोना सी कि उसमें कमी है करोना सिविर पैसा कमाओ फ्री में करो नहीं बोलो दया मत करो किसी को दया नहीं करना है जानते हुए बड़ा जीबन का बड़ा घटना बता